हेलो एवरीवन, मैं Monika poonia स्वागत करती हूँ आप सभी का Diligent sscian YouTube channel के ऊपर। आज की जो हमारी वीडियो है वो Mock Test से रिलेटेड होने वाली है। Mock Test में आपको क्यों लगाने चाहिए, कौन से लगाने चाहिए, कितने लगाने चाहिए, कब लगाने चाहिए, कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिसकी वजह से आपका Mock Test का स्कोर इंप्रूव नहीं हो रहा है, कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो एग्जाम के टाइम पे आपको ध्यान देनी है, ये सारी चीज़ें आज आपकी इस वीडियो के थ्रू कवर हो जाएंगी। Mock Test ये किसी भी एग्जाम से रिलेटेड हो सकता है जो गवर्नमेंट जॉब का है और जो आपका ऑनलाइन होता है। जो भी ऑनलाइन एग्जाम होता है उनके लिए हमें Mock Test पहले से प्रैक्टिस करने पड़ते हैं, ऑफलाइन के लिए भी करने पड़ते हैं, लेकिन आज जो बेसिकली हम बात करेंगे वो ऑनलाइन Ssc के जितने होते हैं, रेलवे के, बैंकिंग के, ये सारे एग्जाम ऑनलाइन होते हैं। तो हर एक एग्जाम के लिए आपको ये हेल्पफुल रहेगा। एनालिसिस कैसे करनी है Mock Test की वो भी आज मैं आपको समझाऊंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैंने पूरे तीन पेज के नोट्स बनाए हैं एक एक चीज आपको बताने के लिए कि कोई मेरे से मिस आउट ना हो जाए। तो जल्दी से आप लोग भी अपनी पेन कॉपी उठा लीजिए और मेरे साथ साथ में जो जो चीजें मैं आपको समझाती हूँ वो लिखते जाइए। वीडियो को चाहे आप स्पीड पे करके देख लिया करो या फिर अपने टाइम के ऊपर लिख लेना उन चीजों को। ऐसा ना हो कि आप अब वीडियो देख रहे हो और उसके दस मिनट बाद आपको पता ही ना हो कि मैंने क्या बताया था। ऐसा बहुत फ्रिक्वेंटली होता है, जब वीडियो देख रहे होते हैं तब ऐसा लगता है सब समझ में आ गया और मैं तो सब कुछ कर दूंगा, लेकिन जब एक्चुअली उन चीज़ों को डीप डाइव आपको करना होता है उस टाइम पे आप सारी चीज़ें भूल चुके होते हो। तो उसके लिए बेस्ट चीज़ क्या होती है, बहुत सारे बच्चे मेरे को भेजते भी हैं कभी कभार, वो मेरी जो स्ट्रेटेजी होती है उसको कॉपी के ऊपर लिख लेते हैं। तो आप लोगों के लिए यही बेस्ट चीज़ है कि आप उस सारी चीज़ों को कॉपी के ऊपर लिख लो कि कौन कौन सी चीज़ें आपको कैसे कैसे करनी है। सबसे पहली चीज़ से स्टार्ट करते हैं, मॉक कब लगाने चाहिए। कोई भी एक एस्पिरेंट है, आज उसने तैयारी स्टार्ट की तो उसको कब से Mock Test लगाने स्टार्ट करने हैं। सबसे पहली बात, अगर आप ये सोच के बैठे रहोगे जब मेरा सिलेबस होगा उसके बाद मैं Mock Test लगाना शुरू करूंगा, सिलेबस कभी कंप्लीट नहीं होता। मैंने अपने तीन चार पांच एग्जाम जितने निकालने थे निकाल लिए, और आज भी अगर आप मेरे से पूछोगे तो कोई ना कोई टॉपिक आज भी ऐसा रह गया होगा कि जो मेरे को ऐसा लगता था कि ये और पढ़ लेना था। तो सिलेबस कभी कंप्लीट नहीं होता, तो फिर कब स्टार्ट करें? जब आपका फोर्टी परसेंट के अराउंड सिलेबस हो जाता है ना, ऑल ओवर जितना भी सिलेबस है उसमें से फोर्टी परसेंट के अराउंड जब सिलेबस कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में आप Mock Test लगाना स्टार्ट कर दो। ठीक है, फोर्टी परसेंट के बाद लगाना स्टार्ट कर दिया। अब कितने लगाने चाहिए, कहाँ से लगाने चाहिए? जो एस्पिरेंट ऐसे हैं जिनका सिलेबस अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, जिनका फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी या सेवेंटी परसेंट तक का जिनका सिलेबस है, उन लोगों को ट्राई करनी चाहिए कि अगर वो सीपीओ के Mock Test लगा रहे हैं, मतलब दो सौ क्वेश्चन वाले Mock Test लगा रहे हैं, तो वीक के अंदर एटलीस्ट दो Mock Test लगाएं। एटलीस्ट दो बोला है, तीन भी कर सकते हो आप, चार तक भी जा सकते हो। और अगर सौ क्वेश्चन वाले Mock Test आप लगा रहे हो तो वो आप लोगों को तीन लगाने चाहिए, एटलीस्ट तीन लगाने चाहिए, चार पांच जितना आप कर सकते हो उतने लगा सकते हो। ये क्यों बोला मैंने, दो सौ क्वेश्चन के जो Mock Test होते हैं उनकी एनालिसिस थोड़ी मुश्किल हो जाती है, इसलिए मैंने उनको दो बोला, आपको तीन बोला। उसके बाद कहाँ से लगाने चाहिए, सबसे पहला और बेस्ट सोर्स आप लोगों का है जो प्रीवियस ईयर के Mock Test है। प्रीवियस ईयर के Mock Test आपको बहुत सारे प्लेटफॉर्म के ऊपर अवेलेबल हो जाते हैं या फिर आप लोगों को पीडीएफ फॉर्मेट में भी मिल जाते हैं। मैं बोलूँगी कि आप लोगों को जो Mock Test प्लेटफॉर्म के ऊपर होते हैं वहाँ से लगाने चाहिए। तो उसके लिए TESTBOOK आप लोगों के पास में एक बेस्ट चॉइस की तरह से काम आता है जब प्रीवियस ईयर की बात आती है, क्योंकि सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को इन्होंने अपने जो मॉक है उनको इन्होंने इकट्ठा कर रखा है, सारे एक ही जगह पे मिल जाते हैं। और अभी फिलहाल आपकी TESTBOOK के ऊपर बहुत बड़ी सेल चल रही है, तो जिन लोगों ने अभी तक Mock Test नहीं लिया है वो ले सकते हैं, जिनका आने वाले एक महीने के अंदर भी खत्म हो रहा है वो भी ले सकते हैं, क्योंकि आपका अगर आज आप रिन्यू कर लोगे तो आपका एक्सटेंड हो जाएगा जो आगे का Mock Test है। Pass Pro लेना है, TESTBOOK के अंदर भी काफी बार डाउट रह जाता है कि टेस्ट पास लें या Pass Pro लें, तो आप लोगों को Pass Pro लेना है। Pass Pro बहुत बार मैं समझा चुकी हूँ आपको, क्योंकि जो प्रीवियस ईयर जिसके लिए मैंने आपको TESTBOOK को रिकमेंड किया है वो सिर्फ और सिर्फ Pass Pro के अंदर अवेलेबल होता है। वहाँ पे मल्टीपल अटेम्प्ट्स और बहुत सारी चीजें होती हैं, तो Pass Pro आप लोगों को लेना है। DSSC अगर आप कूपन कोड लगाओगे तो एक्स्ट्रा 12% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और आप लोगों को जो पास है अपना वो और भी सस्ता पड़ जाएगा। ठीक है, ये चीज मैंने समझा दी कहाँ से लगाना है। पहली बात तो TESTBOOK से लगाने, दूसरी बात जो TESTBOOK के फुल Mock Test हैं वो भी लगाने हैं। उसके साथ साथ जितने भी और प्लेटफॉर्म हैं उनके अगर आपने किसी का बाय कर रखा है तो वेल एंड गुड है, वहां से लगा सकते हो। अदरवाइज उनके जितने फ्री Mock Test है ना वो जरूर लगा लेना। जो फ्री Mock Test होते हैं या फिर लाइव Mock Test होते हैं उनकी अपडेट मैं अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर देती रहती हूँ। अगर किसी ने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो वो भी ज्वाइन कर लेना, ताकि आपको अपडेट मिल जाए कि कब कोई लाइव Mock Test आ रहा है या फ्री Mock Test आ रहा है। फ्री और लाइव सबके लगाने हैं और जो एक पास लेना है वो एक तो एटलीस्ट आप लोगों को ये TESTBOOK वाला लेना ही है। ठीक है, उसके बाद में जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि मतलब how to attempt mock test, mock test को अटेम्प्ट कैसे करना है आपको। ये Mock Test के ऊपर भी लागू होगा और आपका ये एग्जाम के ऊपर भी लागू होगा। Mock Test को आप लोगों को एक तरह से एग्जाम की तरह से लेके चलना होता है कि ये मेरा एग्जाम है, तो जैसा जैसा आप एग्जाम में करोगे वैसी वैसी सेम चीजें आप लोगों को Mock Test के अंदर करनी होंगी। तो Mock Test को अटेम्प्ट करने के लिए ना एक सीरीज होती है या सीक्वेंस होती है जो आप लोग डिसाइड करते हो कि मैं इस सीक्वेंस से जाऊंगा। जैसे मैं करती थी जीएस सबसे पहले करती थी, इंग्लिश, उसके बाद में रीजनिंग और फिर मैथ्स। तो ये कि मेरे लिए सूटेबल था क्योंकि मेरे रीजनिंग में अगर मेरे जीएस के अंदर बहुत कम स्कोर भी हुआ तो मुझे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता था कि ठीक है कम हो गया ज़्यादा हो गया, या फिर मेरी एक टाइप से आप बोल सकते हो जीएस स्ट्रॉन्ग थी, जिसकी वजह से मुझे क्या होता था कि जीएस में मैं अच्छा कर लेती थी पहले से ही, मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं होती थी, तो मैं जीएस को पाँच मिनट में निपटा देती थी।
उसके बाद में इंग्लिश इंग्लिश को सात से आठ मिनट में निपटा देती थी। उसके बाद में मेरा रीजनिंग रीजनिंग को दस से पंद्रह मिनट के बीच में निपटा देती थी। और जब मैं मैथ्स वाले सेक्शन पे आती थी तो लगभग पैंतीस मिनट मेरे पास होती थी। तैंतीस से पैंतीस मिनट का टारगेट होता था मेरे पास में होना चाहिए। फिर उसके बाद में मैं मैथ्स को करना स्टार्ट करती थी। ये सीरीज आप अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हो, बट दो मोस्ट फेवरेबल सीरीज होती हैं। एक तो होती है जो मेरी थी रीज जीएस, इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ। एक होती है रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस और मैथ। इसमें क्या होगा, रीजनिंग में आप ऑलरेडी अच्छा कर लोगे तो आपका एक अच्छा खासा सेक्शन हो गया है। इंग्लिश में भी आप अच्छा करोगे तो दो में कॉन्फिडेंस आ गया, उसके बाद जीएस भी ठीक ठाक करके निकाल दोगे और फिर लास्ट में मैथ कर लोगे। कुछ एस्पिरेंट ऐसे होंगे जिनका मैथ इतना ज़्यादा स्ट्रोंग होगा कि वो पहले मैथ ही करना प्रेफर करेंगे। बस मैं आप लोगों को एक सजेशन देना चाहूँगी, जो भी चीज़ें करनी है, जितने भी एक्सपेरिमेंट करने हैं, वो आपको अभी कर लेने हैं जब आप मॉक टेस्ट लगा रहे हो, क्योंकि जब बाद में आप उन चीज़ों को पेपर में जाके अगर एक्सपेरिमेंट करोगे तो आप बिल्कुल फेल हो जाओगे। अभी अपना डिसाइड कर लो कि किस तरीके से मुझे मॉक टेस्ट लगाने हैं, दो तीन तरीके से लगा के देखो, जिसके अंदर आपका कॉन्फिडेंस ज़्यादा अच्छा रहता है उसी के अंदर आप लगाना स्टार्ट कर दो। मेरी तेरी उसकी स्ट्रेटेजी से क्या होगा, जिससे आप अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हो वही चीज़ तो आपके लिए कामयाब है। तो इसलिए अपनी स्ट्रेटेजी जो भी आप बनाओ उसको फिक्स कर लो बस कि किस सीरीज में मॉक टेस्ट लगाने हैं। उसके बाद क्या होता है, सेक्शन वाइज मैं आपको समझाती हूँ कि कौन से सेक्शन में किस हिसाब से चलना चाहिए जिससे आपका स्कोर थोड़ा सा इंप्रूव होगा। सबसे पहले बात करते हैं जीएस की। जीएस के अंदर आपको रैंडम गैसेस नहीं लगाने हैं कि ब्लाइंड आपने लगा दिया कि कुछ भी समझ नहीं आ रहा और आपने लगा दिया। सबसे पहले आप वो क्वेश्चन करो जिसके अंदर आपको श्योर शॉट हो आप। उसके बाद में आपको क्या देखना है, जिनके अंदर दो में डाउट है आपको कि या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है, ऑप्शन एलिमिनेशन के थ्रू जाओ कि ये चीज उससे पहले तो हो ही नहीं सकती। जैसे अब चंपारण सत्याग्रह है आपका, चंपारण सत्याग्रह में अगर आपको नहीं याद आ रहा कब हुआ था, लेकिन उन्होंने कोई 1800 समथिंग की डेट दे रखी है, तो आप उससे ये आइडिया लगा सकते हो कि उस टाइम पे तो गांधी जी भारत आए ही नहीं थे। अगर आपको गांधी जी के भारत आने की डेट याद होगी तो दो ऑप्शन 1800 समथिंग के थे तो वो वैसे ही कट जाएंगे आपके। उसके बाद के जो दो ऑप्शन बचेंगे उनमें से एक ऑप्शन लगाना होगा अगर कोई ऐसी सिचुएशन होती है। ऑप्शन एलिमिनेशन एक मेथड होता है कंप्लीट, अगर आप बोलोगे तो मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो आप लोगों को दूंगी कि आपको समझाऊंगी एक एक चीज बारीकी से कैसे ऑप्शन एलिमिनेशन किया जाता है। तो जीएस के अंदर एक ही चीज ध्यान रखनी है कि लालच नहीं करना है, रैंडम गैसेस नहीं लगाने हैं। बहुत बार ऐसे होता है लगा देता हूँ रे, बहुत कम अटेम्प्ट हुए हैं, हो जाएगा ठीक, और वो गलत हो गया तो नेगेटिव कितना लेके चला जाएगा।
रैंडम गेसेस नहीं। इंग्लिश की अगर हम बात करें तो इंग्लिश के अंदर आपको क्या करना है, गट फीलिंग के साथ में जाना है। अगर कोई क्वेश्चन में आपको लग रहा है कि पहले पढ़ते ही आपको लग रहा है ये आंसर है तो वही लगाओ, बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है। किसी क्वेश्चन के ऊपर आप अगर बहुत ज़्यादा दिमाग लगा के सोचोगे, उसके बाद में आप उसको करोगे, खराब कर दोगे। इंग्लिश में मेरे साथ तो हमेशा यही चीज़ होती थी, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स भी हैं उनके साथ में भी यही चीज़ होती है कि गट फीलिंग जो होती है पहले इंस्टिंक्ट में जो आती है उसी के साथ में जाओ। उसके बाद में जैसे पी क्यू आर एस है, बहुत लेंथी होता है, बहुत बार बहुत लेंथी दे दिया जाता है, तो उसको मार्क फॉर रिव्यू कर दो ताकि उसको बाद में आके आप देख सको। उसके बाद में आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पैसेज अगर आ गया तो बहुत बार ऐसा होता है लेंथी दे दिया, अगर आपको ऐसे लग रहा है कि बहुत टाइम लग रहा है मुझे पढ़ने में, तो पहले पूरी इंग्लिश को सोल्व कर लो, उसके बाद में आप इंग्लिश का जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वाला सेक्शन है उसको सोल्व कर सकते हो, ताकि आपकी बाकी चीज़ें सोल्व हो गई हैं और सिर्फ वो क्वेश्चन बच गए हैं। बहुत बार ऐसे होता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के एक एक क्वेश्चन अलग अलग, एक क्वेश्चन फर्स्ट नंबर पे है, दूसरा टेंथ नंबर पे है, थर्ड किसी और नंबर पे है, तो उसके केस में क्या होता है कि पहले आपको पूरा सोल्व कर लेना चाहिए और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन फिर बाद में एक साथ पढ़ लो। उसके बाद में जब पढ़ रहे हो तो पहला क्वेश्चन आपका जो अनअटेम्प्टेड वाले क्वेश्चन है या फिर मार्क फॉर रिव्यू करके छोड़ दो आप जो क्वेश्चन आपके रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के हैं, तो डायरेक्ट आपने फर्स्ट खोला, फिर फिफ्थ खोला, फिर सेवन्थ खोला, एक बार में हो गया, आपको बार बार रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जो छोटी छोटी चीजें हैं यही आपका टाइम बचाएंगी और यही आपके स्कोर को इम्प्रूव करेंगी। उसके बाद बात करते हैं हम रीजनिंग के सेक्शन की। रीजनिंग के सेक्शन को कैसे अटेम्प्ट करना होता है, रीजनिंग के सेक्शन में हर क्वेश्चन से आपको गो थ्रू होना होता है और एक बार चांस देना होता है। एक बार चांस दो, आपके दिमाग में क्लिक हो गया, वेल एंड गुड है। अगर आपको थोड़ा बहुत लग रहा है कि कैलकुलेशन का कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, तो जो ऊपर ऊपर का सरसरी तौर पे होता है वो दूसरा चांस भी दे दो। अगर उसमें नहीं बना तो क्वेश्चन के ऊपर मत रुको, चाहे वो कितना ही आपके फेवरेट टॉपिक का क्वेश्चन हो, मत रुको उसके ऊपर, आगे बढ़ जाओ, अगले वाला क्वेश्चन हो जाएगा। और जब आप लास्ट में आके देखोगे ना, जब आपका पूरा पेपर हो चुका होगा, उस टाइम से आप वो क्वेश्चन हो जाएंगे। कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जैसे नंबर सीरीज के, मिसिंग नंबर के, जिनको आपको लग रहा होगा कि हाँ ये हो सकता है, उनको मार्क फॉर रिव्यू कर लो। और कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका क्लू ही नहीं होगा, जैसे कोई कैलेंडर का बहुत आड़ा टेढ़ा क्वेश्चन आ गया जिसका आप खुद क्लू ही नहीं निकाल सकते हो, तो उस क्वेश्चन को मार्क फॉर रिव्यू मत करो। बहुत बार क्या गलती होती है, मेरे साथ खुद हुई थी मैथ्स के सेक्शन में ये गलती कि मैंने सारे क्वेश्चन को मार्क फॉर रिव्यू कर दिया, और सारे क्वेश्चन को मार्क फॉर रिव्यू करने के बाद क्या हुआ कि मैंने जब लास्ट में मेरे को करने थे उस टाइम पे मैं उस क्वेश्चन को खोलूँ तो वो ना समझ में आए, उसको खोलूँ तो वो ना समझ में आए। तो सिर्फ उन क्वेश्चन को मार्क फॉर रिव्यू करना है जिनका आपको थोड़ा सा लगता है कि हाँ मैं इसमें कुछ कर सकता हूँ या ये मेरे से हो सकता है, इस टाइप का क्वेश्चन मैंने किया हुआ है। रीजनिंग का मैंने बता दिया, एक बार अटेम्प्ट करो, दूसरी बार सरसरी तौर से अटेम्प्ट करो, नहीं हुआ आगे बढ़ जाओ। जब लास्ट में सारा पेपर अटेम्प्ट हो जाए उसके बाद में उन क्वेश्चंस के ऊपर आना, हंड्रेड एंड वन परसेंट आपके वो क्वेश्चंस बन जाएंगे। उसके बाद में अब बात करते हैं मैथ सेक्शन की।
मैथ एक ऐसा सेक्शन है जो आपको वहां भी ले जा सकता है और जो आपको जमीन में नीचे गड्ढा खोद के बैठने की भी जगह नहीं छोड़ेगा, ऐसी भी हालत कर सकता है। क्योंकि मैथ में बहुत बार क्वेश्चन ऐसे हो जाते हैं, लेंथी हो जाते हैं, कैलकुलेशन गलत होगी, सिली मिस्टेक्स सबसे ज़्यादा मैथ्स में होती हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, मैथ में सबसे पहली अप्रोच आपको लेके चलनी है आर्ट ऑफ स्किपिंग। अगर आपको बनानी है तो क्वेश्चन को पढ़ा और अगर आपको ये पता है कि इसके अंदर ये कॉन्सेप्ट है और ऐसे करना है, कि मतलब आपको क्वेश्चन को पढ़ते ही आपका पेन शुरू हो गया कि इसके अंदर तो ये लगना है, तो आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। अगर आपके साथ में ऐसा नहीं हुआ तो उस क्वेश्चन को छोड़ दो। आपको लगता है कि हाँ मैं इस क्वेश्चन को कर सकता हूँ तो मार्क फॉर रिव्यू करो। अगर नहीं लगता है कि मेरे को मेरा तो पढ़ा हुआ ही कॉन्सेप्ट नहीं है तो फिर मार्क फॉर रिव्यू नहीं, आगे स्किप करके आगे बढ़ जाओ। एक सिंपल मेथड है ये और यही मेथड है जो आपको बचा सकता है कि क्वेश्चंस के अंदर फंसने से, वरना दो या तीन क्वेश्चन ऐसे जरूर डाले जाते हैं, या तो वो गलत होंगे या फिर वो क्वेश्चन लेंथी होंगे और उनके अंदर आपका सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा। इसलिए इस अप्रोच के साथ में जाना है, जो पहली बार में समझ में आ रहा है उसको करो, बाकी को मार्क फॉर रिव्यू करो या स्किप करो और आगे बढ़ जाओ। चारों सेक्शंस का मैंने आपको समझा दिया है। अब चारों सेक्शन से आप गो थ्रू हो चुके हो। अब आपको मार्क फॉर रिव्यू वाले क्वेश्चंस को देखना शुरू करना है कि ये क्वेश्चन मैंने मार्क फॉर रिव्यू डाला था। लगभग आपके पास में अगर इस मेथड से आप जाओगे तो 10 से 12 मिनट का टाइम बचा हुआ होगा और उन 10 से 12 मिनट के अंदर आप गारंटी के साथ में मैं बोल सकती हूँ आप 7 से 8 क्वेश्चन बहुत मतलब हर बच्चा बना लेता है उस टाइम में, अगर आपने एक अच्छा खासा अटेम्प्ट कर दिया होता है। तो इस मेथड से आप जाओगे तो आपका जो Mock Test के अंदर स्कोर है वो भी इम्प्रूव होगा और जब एग्जाम होगा उसके अंदर भी इम्प्रूव होगा। जितनी भी चीजें मैं समझा रही हूँ आज से अपने Mock Test के ऊपर इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट करना है। ऐसे नहीं है कि पेपर में जाके इम्प्लीमेंट कर लेंगे, आज से जब करोगे तभी आप पेपर में जाके कर पाओगे। ठीक है, उसके बाद में अब आ जाते हैं हम एक एग्जाम के अंदर एक बड़ी घटिया सी चीज हो रही है आजकल, मैं घटिया ही बोलूंगी क्योंकि हमारा नुकसान हो रहा है उसमें, कि ऐसे होता है एक सीट दी जाती है, उसके बाद जब दूसरी मांगते हैं तो उस सीट को ले लेते हैं और वो हमारी पहले वाली सीट जो ले लेते हैं और नई सीट दे देते हैं। इस केस में क्या होता है कि बहुत बार ऐसे होता है हमने बहुत बड़ी लंबी चौड़ी कैलकुलेशन की होती है, कुछ लिखा होता है, किसी की डिटेल्स लिख रहे होते हैं हम इसमें ये वो वो आ, किसी के क्वेश्चंस लिख रहे होते हैं बहुत बार कि आरसी के ये क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चन है, मार्क फॉर रिव्यू में बाई चांस बहुत ज़्यादा हो गए तो कुछ भी हम लिख रहे होते हैं वो चला जाता है। तो इसलिए अगर कुछ छोटा मोटा आपको चीज़ें लिखनी है तो वो अपने जो एडमिट कार्ड है उसके बैक साइड में लिख लो और चुपके से लिखना उसको, वरना वो उठा ले जाएंगे उसको। एडमिट कार्ड के बैक साइड में लिख लो और वो जो सीट होती है उस पर कोशिश करो आप छोटा छोटा लिखो और उस सीट पे जो क्वेश्चन हो गया उसको पूरा ख़त्म कर लो उस पर। ऐसा मत सोचो कि दूसरी सीट आएगी आधा क्वेश्चन उस पर कर लूँगा। कोशिश ये बनाओ अभी से आदत कि उसको पूरा कर लो ताकि, और दूसरी चीज़ कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपकी सीट इतनी बची और उसके बाद आपने आवाज़ लगाई। कम से कम भी आपके पास आधी सीट का स्पेस बचा हुआ है तब आपको आवाज़ लगा देनी है। बाई चांस पहले आ गया तो एक मिनट खड़े हो जाएंगे वो और आपको सीट दे के चले जाएंगे।
आपका कोई भी टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। छोटी छोटी चीजें मैं आपको बता रही हूँ, बहुत ऐसे भी लग रहा होगा क्या बता रहे हो, लेकिन ये चीजें बहुत ज्यादा काम आएंगी आपको। उसके बाद आप, आपका क्या हो गया कि ठीक है भाई, मॉक टेस्ट की इतनी सारी कहानी बता दी, एक बार मैडम ये भी बता दो कि मॉक टेस्ट लगाएं क्यों, फायदे क्या हैं। सबसे पहली चीज तो जो आपके दिमाग में डर है ना ये कि पेपर कैसा होएगा, हाई कितने नंबर आएंगे, क्या होगा, वो मॉक टेस्ट से निकल जाएगा। कितना भी गंदा पेपर आए, कितना भी अच्छा पेपर आए, हर तरह के मॉक टेस्ट अगर आप लगा लोगे तो आपको एक सिचुएशन बिल्ड हो जाएगी कि इस टाइप का पेपर आता है तो इसको ऐसे हम कर सकते हैं। दूसरा, जितनी गलतियां आपको करनी होती हैं वो अभी मॉक टेस्ट में कर लोगे आप, वहां जाके आपको वो गलतियां नहीं करनी पड़ेंगी, यहाँ से सीख जाओगे। तीसरा, एक हर बार मेरे को ये क्वेश्चन मिलता है कि मेरे को पेपर तो आता था लेकिन मेरा तो छूट गया, पेपर तो मुझे आता था, क्वेश्चन तो मुझे सारे आते थे, लेकिन मैं वहां पे कर नहीं पाया। वो क्यों नहीं कर पाते हो? क्योंकि आपने मॉक टेस्ट अटेम्प्ट नहीं किए होते। आपने ये जो सारी चीजें मैंने अभी बताई हैं, कैसे क्वेश्चन को स्किप करना है, कैसे आते हुए क्वेश्चन को करना है, क्या-क्या करना है, ये सारी चीजें एक्सपेरिमेंट नहीं किए हैं, इस वजह से आपका पेपर छूट रहा है। अगर आज से आप इसके ऊपर लग जाओगे, दो महीने बाद पेपर है, तो मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ किसी बच्चे का पेपर छूट नहीं सकता जो उसको आता हो। तो ये सिर्फ इस वजह से छूटता है क्योंकि आप मॉक टेस्ट नहीं लगाते हो। उसके बाद ऐसा होता है कि कॉन्फिडेंस नहीं आता है कि मॉक टेस्ट लगाने का भी नहीं है, पेपर देने जाने का भी नहीं है। जब आप गंदे से गंदा, अच्छे से अच्छा मॉक टेस्ट लगा लोगे ना, तो आपको पता होगा कि क्या ही गंदा आ जाएगा, हद से हद क्या आ जाएगा, इतने में भी इतना तो मैं कर ही दूंगा। तो वो सारी चीजें आपको मॉक टेस्ट से आएंगी। तो ये सारे फायदे हैं मॉक टेस्ट अगर आप लगाओगे तो उसके। जितने एक्सपेरिमेंट करने हैं, दोबारा से बोल रही हूँ, अभी कर लो, पेपर वाले दिन कोई भी एक्सपेरिमेंट नहीं करना है। मॉक टेस्ट से सीख लो और उसको जाके इम्प्लीमेंट कर देना सीधा सीधा। एक फिक्स पैटर्न बना लो, ऐसे पेपर करूंगा, ये ये चीजें करनी है और ऐसे बात होनी है। अब सारी चीजें हो गई भाई। अब एक सबसे गंदी आदत जो मेरे में भी थी और मैं चौड़ी होके कह दूं कि नहीं मैं नहीं करती थी, या कोई मैक्सिमम एस्पिरेंट्स इसको करते हैं, और हमेशा हम क्यों करते हैं, क्योंकि हमें ऐसे लगता है कि हमारा कंफर्ट जोन है, या जो चीज़ें हमें अच्छी लगती हैं उन्हीं के साथ में हम ज़्यादा जाना प्रेफर करते हैं, कि मॉक टेस्ट को पॉज कर देते हैं। पॉज कर दिया, बहुत हैवी मॉक टेस्ट हो गया, पॉज कर दिया, नहीं समझ में आ रहा, सिर में दर्द हो गया, कोई क्वेश्चन ऐसा हो गया कि जो नहीं, मतलब आपको ऐसे लग रहा है यार मुझे आता तो है लेकिन थोड़ा सा आप भूल रहे हो, तो आपने सोचा कि हाँ कॉपी पलट के देख लेता हूँ, कोई फॉर्मूला देख लिया, कुछ भी ऐसी चीज़ कर ली। ये सारी चीज़ें करोगे तो आपका क्या होगा, स्कोर तो इम्प्रूव हो जाएगा, लेकिन जो आपके कॉन्सेप्ट है वो इम्प्रूव नहीं होंगे। कितना भी गंदा मॉक टेस्ट है, कितना भी अच्छा मॉक टेस्ट है, कितने भी आराम से कर पा रहे हो, या कितना भी आपके पहले ही क्वेश्चन से आपके दस क्वेश्चन तक एक भी क्वेश्चन नहीं हुआ है, मॉक टेस्ट पॉज नहीं होना चाहिए।
Mock Test पोज किसी एक्सट्रीम सिचुएशन में होना चाहिए कि जो अनअवॉइडेबल है, कि कोई ऐसा बम वम फट गया आपके ऊपर कि उसके बाद में आपकी मतलब कि हाँ अनअवॉइडेबल है ये सिचुएशन, वही Mock Test आपको पोज करना है, वरना Mock Test को पोज नहीं करना है। पहले से अपना माइंडसेट बना के बैठो, क्योंकि पेपर का आपका एग्जाम जो होगा वो पोज नहीं होगा, चाहे आपको वॉशरूम ही क्यों ना जाना पड़े, आपका एग्जाम पोज नहीं होगा। तो वही सिचुएशन आप यहाँ भी मान के चला करो कि आपका Mock Test पोज नहीं हो सकता है। अब सारी चीजें हो गई, Mock Test लगाना कैसे, क्यों लगाना, कब लगाना है, सारी चीजें समझा दी। अब Mock Test तो लगा लिया, लेकिन Mock Test का जो फायदा लेना है ना, वो काम अब शुरू होगा, वो है Mock Test की एनालिसिस। तो अब एनालिसिस का एक एक चीज मैं आपको समझाती हूँ कि कैसे आपको करनी है। बहुत सारे मैं हर वीडियो में बोल देती हूँ Mock Test Analysis करो, इवन जो डेली स्टडी प्लान होता है उसमें लिख के भेज देती हूँ। ये बला है क्या, करनी कैसे होती है वो तो समझाओ। तो आज मैं आपको वो भी समझा रही हूँ कि Mock Test Analysis एक्चुअली करनी कैसे होती है। जो भी एस्पिरेंट Mock Test देता है उसकी Mock Test देने से ज़्यादा जरूरी है उसकी एनालिसिस करना। अगर आपने उसकी एनालिसिस नहीं की तो आपका Mock Test जीरो हो गया, आपने कुछ भी नहीं सीखा उससे। सबसे पहले Mock Test जब आप अटेम्प्ट करके अपना पोज करोगे तो आपके सामने दो से पांच चार चीजें खुलती हैं I guess TESTBOOK के ऊपर। कई दिन हो गए Mock Test दिए हुए। आपका स्कोर, आपकी रैंक, आपकी एक्यूरेसी, आपकी परसेंटाइल। सबसे पहले आपको अपनी परसेंटाइल देखनी है, स्कोर बाद में, परसेंटाइल सबसे पहले। एक एवरेज एस्पिरेंट के लिए जो मतलब ऐसा है कि जिसका सिलेबस कंप्लीट हो गया, उसको कोशिश करनी है कि 90 प्लस परसेंटाइल वो बना के रखे अपनी। अगर कोई Mock Test 50,000 प्लस बच्चों ने अटेम्प्ट कर रखा है तो उसके अंदर आपकी 90 परसेंटाइल होनी ही चाहिए। अगर कोई ऐसा एस्पिरेंट है जिसको टॉप पोस्ट चाहिए तो उसको अपनी परसेंटाइल 98, 99 के आसपास बना के रखनी है। परसेंटाइल से आपका क्या होता है, स्कोर आपका क्या हो, Mock Test टफ आते ही स्कोर नीचे, लेकिन परसेंटाइल वहीं रहेगी। अगर परसेंटाइल भी आपके नीचे आई है तो इसका मतलब आपने Mock Test में गलती की है। अगर आपकी परसेंटाइल सेम है और आपका स्कोर नीचे चला गया तो कोई बात नहीं, लेट it be, paper मुश्किल था, सबका स्कोर कम आया है, आपका अकेले का स्कोर कम नहीं आया है। तो परसेंटाइल आपको जज कराती है कि आप बाकी लोगों के कंपैरिजन में कैसा कर रहे हो। कि अगर आपकी 90 परसेंटाइल है तो आपका ये मतलब हो गया कि 90 लोगों से आप आगे हो, आपके आगे सिर्फ 10 लोग हैं जिनके आगे आपका कंपटीशन है, इनको आप पीछे छोड़ चुके हो। तो ये चीज आपको समझनी है। <clears throat> उसके बाद जब आप सॉल्यूशन खोलते हो तो सबसे पहले आपको रॉन्ग अटेम्प्ट्स देखनी है। रॉन्ग अटेम्प्ट सबसे गलत चीज है क्योंकि उसने आपका टाइम वेस्ट किया, आपके ढाई नंबर लेके गया। अगर सीजीएल का Mock Test है तो ढाई ले गया, सीपीओ का है तो 1.25 आपके नंबर ले गया। गलत भी हुआ, टाइम भी ले गया, सारी चीजें गई आपकी। तो सबसे पहले रॉन्ग देखना है। रॉन्ग के अंदर दो तीन चीजें होती हैं जो बेसिकली होती हैं और जो आप लिख लो कि इन्हीं चीज़ों की वजह से आपका रॉन्ग होता है। सबसे पहली होती है सिली मिस्टेक। सिली मिस्टेक के अंदर आपके क्या क्या आते हैं, आपने गलत पढ़ लिया, उसमें पूछा रेडियस था आपने डायमीटर लगा दिया, उसमें पूछा वाटर इनटू जूस का रेशियो था आपने उल्टा कर दिया। ये जो अटपटी सी चीजें होती है ना, ये सारी सिली मिस्टेक में होती हैं। अगर ऐसा कुछ भी आपने Mock Test में किया है तो अभी अपने आप को पनिशमेंट दो और उसको एक एरर नोटबुक आप बनाओगे, एक कॉपी ले लेनी है जिसके अंदर आप चारों सब्जेक्ट के अलग अलग एरर नोटबुक बनानी स्टार्ट कर दोगे, या फिर चार कॉपियां भी ले सकते हो जैसे आप कंफर्टेबल हो। उसके अंदर सबसे पहले सिली मिस्टेक का एक सेक्शन बना लो, मैथ्स का स्पेशली, बाकी सबका ही बना लो तो अच्छा है। उसके अंदर उस क्वेश्चन को लिखो, अपने आप को पेन दो इतना, आगे से आपको ध्यान रहेगा कि अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया तो मेरे को सिली मिस्टेक की तो मैंने उसमें भी लिखना पड़ेगा, और आपके दिमाग में बैठना चाहिए। जितनी भी सिली मिस्टेक होती है उसको अपने दिमाग में फीड कर लो कि ये चीज़ पेपर में आएगी तो मुझे ध्यान देना है, इस चीज़ के ऊपर मैं गलती करता हूँ। मैंने जिन जिन चीज़ों के ऊपर गलती की उनको सिली मिस्टेक में लिखा, उसके बाद जब मैंने उनको दोबारा कभी भी इस टाइप का पेपर में आता था तो मेरे दिमाग की बत्ती जलती थी, इसमें तो तू सिली मिस्टेक करती है। तो जो सिली मिस्टेक का पॉइंट होता था उसको ध्यान से देखते थे। उसके बाद में आपका क्या होगा कि आपका या तो पढ़ा हुआ गलत हो गया या फिर वो आपने पढ़ा ही नहीं है। अगर आपने पढ़ा नहीं है तो फिर आपकी गलती है, आपने उसको अटेम्प्ट क्यों किया। और अगर आपका पढ़ा हुआ गलत हुआ है तो मतलब कॉन्सेप्ट में कुछ ना कुछ ऐसा रहा है कि आपको आ, कुछ कंफ्यूजन हुआ है या कुछ भी, तो उसी टाइम आपको क्या करना है, या तो उसको लिख लो कि ये टॉपिक है, उसको जैसे पूरी एनालिसिस खत्म हो जाए उसके बाद में उस टॉपिक को उठाना है और उसको रिवाइज करना है, या फिर पहले उस टॉपिक को रिवाइज कर लो, आगे की एनालिसिस उसके बाद कर लेना। रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप इम्प्रूव करोगे। जहाँ गलतियाँ कर रहे हो उनकी रिवीजन करोगे तभी तो चीज़ें अच्छी होंगी ना। तो उसकी सिली मिस्टेक देखनी है और अगर कोई कॉन्सेप्ट में कोई कंफ्यूजन है तो उसको रिवाइज कर लेना है। रॉन्ग क्वेश्चन के लिए एक चीज़ होगी। अब है अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन। अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन के अंदर आपको देखना है, पहली बात आपका क्या वो चैप्टर पढ़ा हुआ था? पढ़ा हुआ था तो इट मीन्स आपने अच्छे से नहीं पढ़ा, तो जो चीज़ उसके अंदर गलत रह गई है उसको रिवाइज करो। अगर वो आपका चैप्टर नहीं पढ़ा हुआ तो अभी आपको पढ़ना है, आप उसको पढ़ लेना। या किसी चैप्टर का कोई कॉन्सेप्ट बचा हुआ है, कोई पर्टिकुलर चीज आ गई जो आपसे नहीं पढ़ी हुई, तो उस पर्टिकुलर चीज को लिख लो, यूट्यूब पे सर्च कर लो, किसी दोस्त से पूछ लो और उसको पढ़ लो। दो ही सिंपल फंडे हैं, नहीं पढ़ा हुआ है और फिर भी नहीं हुआ तो आपकी गलती है, आपको उस टॉपिक को दोबारा पढ़ना है, नहीं पढ़ा हुआ तो उसको पढ़ लो, या फिर आगे जब भी आपका सिलेबस कंप्लीट होगा तब आप उसको पढ़ लोगे, बात खत्म हो जाएगी।
उसके बाद एक और चीज़ एनालिसिस करनी है, टेस्ट बुक के अंदर आपको दिखाता है कि आपने कितना टाइम लिया और एवरेज बच्चे ने कितना टाइम लिया। एवरेज बच्चे ने मान लो एक मिनट ली है और आप उन्हें चार मिनट उसके अंदर ले ली, तो अब आपको देखना है कि आपकी चार मिनट क्यों गई, क्योंकि चार मिनट बहुत बार इसलिए चली जाती है, दो दूनी आठ लिखती रहती थी मैं और बाद में ऐसे कहती थी दो का पहाड़ा किसको नहीं आ सकता, मेरे को नहीं आता भाई दो का पहाड़ा, और आपको भी नहीं आता होगा। बहुत बार ऐसा होता है कैलकुलेशन में पजल होके हम कुछ ना कुछ गलती कर रहे होते हैं। उसके लिए देखो समझो कि क्या चीज़ थी जिसकी वजह से आपका ये चीज़ गलत हुई और उस चीज़ के ऊपर काम करो। वो जो जो जिन जिन क्वेश्चंस के अंदर आप ओवर टाइम ले रहे हो, बहुत ज़्यादा ओवर टाइम ले रहे हो, उनके अंदर देखो कि एग्जाम प्रेशर की वजह से नहीं हो पा रहा था या कॉन्सेप्ट वीक है। बहुत बार ऐसे हो सकता है कि एग्जाम प्रेशर तो नहीं है, आपने कैलकुलेशन वगैरह तो सब ठीक कर रहे थे आप, लेकिन आपको उसकी शॉर्ट अप्रोच ही नहीं पता। अगर हर बच्चा उसको एक मिनट में कर रहा है और आप चार मिनट में कर रहे हो तो it means आपको उसका कोई लूप होल है जो आप उसको क्वेश्चन को क्रैक कर सकता है। तो वो अपने स्टडी ग्रुप्स में पूछो, अपने दोस्तों से पूछो, कहीं ना कहीं से आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके से उसको इम्प्रूव करना है। हो गया, यही तीन चीजें आपको बेसिकली देखनी है। हर एक चीज के जो क्वेश्चन आपके गलत होते हैं वो आपको एरर नोटबुक में लिख लेने हैं और एक चीज हाथ जोड़ के विनती है कि उस एरर नोटबुक को पढ़ लेना। ये मैं क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि 2019 का जो अटेम्प्ट दिया था मैंने सीजीएल का, उसके अंदर मैंने यही किया था, इतनी मोटी एरर नोटबुक बना ली थी और उसको कभी नहीं पढ़ा। अगर उसको नहीं पढ़ा तो ये जो एक घंटे की महाभारत मैंने गाई है ना, पूरी जीरो है। तो वो जो एरर नोटबुक है ना, उसको जरूर से पढ़ लेना। अगर ये सारी चीजें आपने फॉलो कर ली ना, तो एक महीने के अंदर आप सभी लोग आके इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखोगे कि आपने क्या ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट कर दी है अपने मॉक टेस्ट के स्कोर में। और ये चीज मैं आप लोगों को बोल रही हूँ, अगर सारी चीजें आप इनको फॉलो कर रहे हो तो कमेंट सेक्शन में आके जरूर लिखना, अगर नहीं होती है तो वो भी लिख देना, ताकि मुझे पता लग जाए जिस कॉन्फिडेंस से मैं बोल रही हूँ, मैंने अपनी चीजों को इम्प्रूव किया है, वो चीजें आपके ऊपर काम नहीं कर रही हैं। क्योंकि मैं इतने कॉन्फिडेंस से इसलिए बोल रही हूँ कि मैंने किया है, मेरा हुआ है और इतने सारे और लोगों का भी हुआ है, तो आपका भी होगा। इस चीज को इम्प्लीमेंट करो, जो भी चीजें हैं उनको सारी चीजों को समझो, सारी चीजों को अपने Mock Test के अंदर इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट करो। टेस्ट बुक का Pass Pro अगर लेना है तो लिंक जो है वो बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है मैंने, जाके ले सकते हो। DSSC coupon code already मैं आपको बता चुकी हूँ, वो लगा सकते हो। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वीडियो को शेयर कर दो अपने उन दोस्तों के साथ में जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, ताकि किसी और भाई का भी भला हो जाए, किसी और बहन का भी भला हो जाए। चलो फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।